नमस्कार दोस्तों, हम सभी के साथ कभी न कभी ऐसी स्थिति ज़रूर आई होगी जिसमें हमें अपने आधार कार्ड का एड्रेस तो बदलवाना है, लेकिन हमारे पास नए एड्रेस का कोई प्रूफ नहीं है। इस स्थिति में आधार कार्ड में एड्रेस चेंज करवाना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आप यह वीडियो देख लेंगे तो आधार कार्ड में एड्रेस चेंज करवाना वो भी बिना किसी एड्रेस प्रूफ के मुश्किल नहीं रह जाएगा। पूरी जानकारी के लिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपको अपने आधार कार्ड में एड्रेस चेंज करवाना है और आपके पास कोई एड्रेस प्रूफ नहीं है तो भी आप अपने आधार कार्ड में एड्रेस चेंज करवा सकते हैं। इसके लिए बहुत ही आसान सी प्रक्रिया फॉलो करनी है। सबसे पहले आपको UIDAI के आधिकारिक वेबसाइट जो है U I D A I dot G O V dot in पर जाना होगा। इस वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद UIDAI का होम पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको माई आधार सेक्शन में जाना है और अपडेट योर आधार के नीचे update demographic data and check status पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद My Aadhar portal open हो जाएगा और यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन के लिए यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। यहाँ पर मेरा कैप्चा गलत हो गया है तो दोस्तों फिर से मैं टाइप करता हूँ और सेंड ओटीपी पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मेरा ओटीपी जनरेट हो गया और यह मेरे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आ गया है। इसे हमें फिल करना है। ओटीपी फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद My Aadhar portal पर लॉगिन हो जाएगा। अब आपको अपडेट आधार ऑनलाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद प्रोसीड टू अपडेट आधार पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे हमें एड्रेस अपडेट करना है तो एड्रेस पर सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड टू अपडेट आधार पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप मेरा करंट एड्रेस देख सकते हैं और यहाँ पर वो डिटेल फिल करना है जो आपको अपडेट करना है, यानी जो एड्रेस आपको आधार कार्ड में चाहिए वो एड्रेस यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर केयर ऑफ में फादर नेम या हस्बैंड नेम जो भी है वो दे सकते हैं। उसके बाद यह हिंदी में ऑटो ट्रांसलेट हो जाएगा। यहाँ पर आपको बिल्डिंग नेम देना है, यहाँ पर आपको स्ट्रीट नेम देना है, यहाँ पर आपको लोकेलिटी देना है, यानी सेक्टर जो भी है वो आपको फिल करना है। वो फिल करने के बाद अगर लैंडमार्क कोई है तो आपको फिल करना है और यहाँ पर लास्ट में आपको पिन कोड देना है। पिन कोड फिल करने के बाद आपका विलेज टाउन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट और स्टेट ऑटो सेलेक्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर यह सेलेक्ट करना है कि जो डॉक्यूमेंट आप एड्रेस प्रूफ के तौर पर देंगे वह आप मैनुअल अपलोड करेंगे या डिजी लॉकर से फेच करेंगे। और यह लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट है जिनमें से किसी एक को आपको address proof के तौर पर देना है, पर यह आपके पास तो है ही नहीं। इसके लिए हम आपको एक सॉल्यूशन बताएंगे। आपको यह Form भरना है, जो Form है सर्टिफिकेट फॉर आधार एनरोलमेंट और अपडेट। इस Form में सारा डिटेल भरने के बाद आपको सर्टिफाई कराना है। या तो आप गैजेटेड ऑफिसर ग्रुप ए या ग्रुप बी से सर्टिफाई करा सकते हैं। वहीं पर अगर आप गांव में रहते हैं तो आप अपने विलेज पंचायत हेड यानी मुखिया से भी करा सकते हैं। आप अपने एमपी, एमएलए, एमएलसी या म्यूनसिपल काउंसलर से भी करा सकते हैं। आप अपने एरिया के तहसीलदार से भी करा सकते हैं। आप किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के हेड से भी करा सकते हैं और सुपरिटेंडेंट और वार्डन या पीएफ ऑफिसर से भी आप करा सकते हैं। इस Form को पहले आपको भरना होगा। यहाँ पर आपको डेट फिल करना है, यहाँ पर आपको रेसिडेंट, वैसे ही आपको आधार नंबर, अपना पूरा नाम, केयर ऑफ और आपको house number, street number, landmark, area, village, post office, district, state और पिन कोड आपको फिल करना है और आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और यहाँ पर साइन करना है और यहाँ पर आपको एक फ़ोटो चिपकाना होगा। फ़ोटो चिपकाने के बाद आपको इसे अटेस्टेड कराना है और वह अटेस्टेड इन सभी लोगों में से किसी एक से करवाना है। उसके बाद जो अटेस्टेड करेगा यानी जो सर्टिफाई करेगा उनका डिटेल भी आपको फिल करना है। यहाँ पर सर्टिफायर का नाम लिखना है, यहाँ पर उनका डेजिग्नेशन लिखना है, उनका ऑफिस का एड्रेस लिखना है और उनका कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है और आपको उनका स्टाम्प अपने फ़ोटो पर और साथ ही साथ यहाँ पर भी उनसे स्टाम्प लगवाना है और साइन करवाना है फ़ोटो पर और यहाँ पर। यह चेकलिस्ट है सर्टिफायर के लिए। वह कंफर्म करेंगे कि इस Form में कोई ओवरराइटिंग नहीं है, इशू डेट फिल किया गया है, सिग्नेचर है रेसिडेंस का और सर्टिफायर का डिटेल फिल किया गया है और फोटो पर क्रॉस सिग्नेचर किया हुआ है। फिर इस Form को सर्टिफाई होने के बाद आपको स्कैन करना है। इस Form का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके Form डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद प्रिंट ले सकते हैं। उसके बाद सारा डिटेल भरने के बाद इन सारे ऑफिसर्स में से किसी एक से आप इसे सर्टिफाई करा सकते हैं। उसके बाद स्कैन करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपने एमपी, एमएलए, एमएलसी से या म्यूनसिपल काउंसलर से करवाया है सर्टिफाई तो आपको यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है। वहीं पर अगर आप किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के हेड से करवाए हैं तो आपको यह ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आपने सुपरिटेंडेंट, वार्डन या मैट्रॉन या head of institute of recognise shelter home से करवाया है तो आपको यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है। वहीं पर आपने तहसीलदार या ग्रुप ए या बी के गेजेटेड ऑफिसर से करवाया है या ईपीएफओ ऑफिसर से करवाया है तो आपको यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और अगर आप गांव में रहते हैं और आप अपने पंचायत के हेड से या मुखिया से करवाए हैं या पंचायत सेक्रेटरी से करवाए हैं तो आपको यह ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इन सारे ऑप्शन में कोई सा भी एक ऑप्शन जो सही हो उसे सेलेक्ट करने के बाद आपको ओके करना है। उसके बाद आपको view detail and upload document पर क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू टू अपलोड पर क्लिक करना है। अब आपको वह डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है और उसे अपलोड करना है। हमारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है। अपलोड होने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अपना नया एड्रेस चेक कर सकते हैं। अगर नया एड्रेस में कोई मिस्टेक है तो आप यहां पर क्लिक करके उसे एडिट भी कर सकते हैं। यहां पर आप अपना सपोर्टिंग documents व्यू कर सकते हैं। उसके बाद दोनों को ओके करना है, यानी एग्री करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको पेमेंट करना है पचास रुपये का। उसके लिए आपको यह एग्री करना है और आपको मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद हम पेमेंट गेटवे पर आ चुके हैं। आप पचास रुपये का payment debit card, credit card या वॉलेट, नेट बैंकिंग या यूपीआई या पेटीएम किसी से भी कर सकते हैं। पेमेंट होने के बाद आपका Form सबमिट हो जाएगा। Form सबमिट होने के बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, उसे आपको संभाल कर रखना है जब तक आपका आधार कार्ड में आपका एड्रेस अपडेट ना हो जाए। और लगभग सात दिनों के अंदर आपके आधार कार्ड में आपका नया एड्रेस अपडेट हो जाएगा। एड्रेस अपडेट होने के बाद आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ PVC card order कर सकते हैं। कैसे आधार कार्ड डाउनलोड करना है और कैसे PVC card order करना है, इन दोनों टॉपिक पर video हमारे चैनल पर अवेलेबल है। इन दोनों video का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके पूरा प्रोसेस जान सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको यह video अच्छी लगी तो हमें कमेंट करें, हमारे video को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।